दोस्तों, अगर आप अपने घर को या अपने office को रिनोवेट कराने की सोच रहे हैं या प्लान कराने की, एक्सप्लोर कराने की सोच रहे हैं, तो सबसे पहले बिफोर डूइंग एनीथिंग सबसे पहले आप एक interior designer को हायर करिए। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? मैं इस video में कुछ दस ऐसे रीजंस बताने वाला हूँ जो कि आपको बताएंगे कि आपको सबसे पहले interior designer या इंटीरियर कंसल्टेंट को क्यों हायर करना चाहिए। तो चलिए एक एक करके समझते हैं। दोस्तों, सबसे पहला रीज़न तो ये है कि वो एक्सपर्ट है, they are the expert in their field. अगर उस आपको किसी काम को करने में पाँच दिन लगते हैं तो वो उस चीज़ को दो दिन में कर देंगे। सेकेंड रीज़न है कि interior designer आपके पैसे सेव करता है, it saves your money. अब आप बोलेंगे इंटीरियर डिज़ाइन को हायर करना ही एक अलग cost है, तो कैसे सेव करेगा हमारा पैसा? तो देखिए, अगर आपके पास कुछ एक्सपीरियंस नहीं है, कंसल्टेशन नहीं है, प्रॉपर गाइड नहीं है, तो आप कुछ भी चीज़ सिलेक्ट करने लगेंगे घर के लिए। आप एक्सपेंसिव पेंट सिलेक्ट करने लगेंगे, एक्सपेंसिव फर्नीचर लेके आ जाएंगे। तो interior designer आपको गाइड करता है कि आप बजट में अपने extra extraordinary stuff, extraordinary furniture कैसे लेके आ सकते हैं। Next reason is it saves your time. आप मार्केट जाएंगे, मार्केट में सामान खरीदेंगे, material देखेंगे जाके। इससे अच्छा है कि आप एक interior designer को कंसल्ट करिए, वो आपको सारा material board, material board arrange करा देगा घर पे। उसमें आपको material की क्वालिटी दिख जाएगी, सैंपल कलर कॉम्बिनेशन पता चल जाएगा, everything will get to know घर पे बैठ के ही। Interior designer के पास एम्पल रिसोर्सेज होते हैं कि आपको रॉ material कहाँ से परचेज़ करना है, फर्नीचर कहाँ से लेना है, घर का डेकोरेटिव आइटम कहाँ से लेना है, because वो अपनी फील्ड में एक्सपर्ट हैं। वो आपको बता पाएंगे कि आप यहाँ से देख सकते हो, यहाँ पे आपके बजट में मिल जाएगा। Interior designer आपको हेल्प करता है कंप्यूटर ग्राफिक्स के थ्रू एक घर का वॉक थ्रू कराने में। आपके घर का लेआउट बन गया, प्लान बन गया, बट आप देखना चाह रहे हैं कि कैसा लगता है वो, तो एक कंप्यूटर ग्राफिक्स एलिमिनेशन की हेल्प से वो आपको एक गो थ्रू कराएगा, वॉक थ्रू कराएगा आपके घर का कि आप इधर से एंटर होंगे, ऐसा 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 पूरा घर का विजिट करा के देगा आपको। Space planning is the most important thing जो आपको interior designer करके देगा। आपका सपोज टू बी एच के या थ्री बी एच के या एक office है, आप उसकी, आप अगर interior designer को हायर करते हैं तो वो आपको इस गुड स्पेस प्लानिंग करके देगा कि आपका ये स्पेस वेस्ट हो रहा है, यहाँ पे आप ये चीज़ कर सकते हैं, इस जगह पे आप ये ऐड ऑन कर सकते हैं, यहाँ पे नहीं अच्छा लग रहा है ये हटा सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ज़्यादा पचड़ों में नहीं पड़ना पड़ता। He is there for the liaisoning also. आपको वो मैन्युफैक्चर से, डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टर से इंट्रैक्शन करा के देगा। आपको मार्केट से बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर्स के बीच कंफ्यूजन ख़त्म करके एक अच्छा कॉन्ट्रैक्टर, अच्छा जो एग्जीक्यूशन करता है उसको सिलेक्ट करके देगा आपके लिए। एक interior designer आपकी बजटिंग एंड प्लानिंग करता है। आपका कितना बजट है, आपका जितना भी बजट है एक्स वाई जेड, उसके अंदर में आपकी जो स्टाइल, आपका जो प्रेफरेंसेस है, आपकी जो ड्रीम्स हैं, उनको कैसे फुलफ़िल करना है, कैसे कहाँ पे क्या क्या सेटअप करना है, वो सारा करके देगा आपके बजट के अंदर। एक interior designer एक क्लेवर एंड यूनिक आइडिया दे सकता है आपको। जैसे आपने कहीं पे फर्नीचर प्लेस करना है तो वो फर्नीचर पे प्ले फर्नीचर प्लेस करके वहाँ पे स्टोरेज की प्रॉब्लम तो ख़त्म कर देगा, उसके अलावा भी उसके एक अच्छा सा यूनिक सा डिज़ाइन, एक क्लेवर आइडिया दिखा के ना एंटीक सा कुछ उस फर्नीचर के ऊपर यूज़ करके उस उस चीज़ को एस्थेटिक सा अलग सा लुक दे सकता है। एंड सबसे ज़रूरी चीज़, एक interior designer आपके घर को ऐसा बना के देता है कि अगर आप 10, 15, 20 साल बाद उसको सेल आउट करने जाएं या फिर आपको सेल करने का कुछ प्लान होगा तो अच्छी वैल्यू देगा। It suddenly increases the value of your home, value of your real estate sector. अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो आई होप कि मैं कुछ आपको समझा पाया होऊंगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.